तो दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं कि 10 बाई 10 की अगर आपका दीवार है तो उस पर कितने नंबर ऑफ ब्रिक्स लगेंगे, ईंट कितनी लगेगी। आप चाहे 4 इंच की दीवार बना रहे हो या 9 इंच की बना रहे हो, आज हम सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ कैलकुलेशन किया है, आपको बहुत ही चुटकियों में पता चल पाएगा कि आप नंबर ऑफ ब्रिक्स कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो मैं, मैं सपोज मान के चलता हूँ ये आपकी 10 फीट लंबी दीवार है और 10 फीट हाइट की है और हम लोग 9 इंच 9 इंच की वॉल बना रहे हैं। थिकनेस की, थिकनेस कितनी, मोटाई उसकी 9 इंच है। अगर आप 4 इंच की बनाएंगे तो उसका आधा करिएगा, आसानी से आप उसका भी निकाल पाएंगे। तो लगभग 10 फीट लंबी और 10 फीट ऊंची और 9 इंच मोटी दीवार हम बनाने वाले हैं। तो इसमें फाइंड आउट करेंगे नंबर ऑफ ब्रिक्स कितने लगेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें दीवार की लंबाई तो 10 फीट है और दीवार की ऊंचाई आपकी 10 फीट है और जो मोटाई है दीवार की वो दोस्तों 9 इंच है। तो पहले हम क्या करेंगे, अगर देखिएगा हमें नंबर ऑफ ब्रिक्स निकालने हैं तो इस दीवार का वॉल्यूम निकालना होगा, आयतन निकालना होगा। आप हम सभी लोगों ने पढ़ा था कि किसी भी चीज़ को अगर उसका आयतन निकालना है तो हमें फार्मूला पता होता है, लंबाई गुणा ऊंचाई गुणा उसकी जो थिकनेस होती है, मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो सबसे पहले आयतन निकालने से पहले हमें ये भी पता होना चाहिए कि उन्हीं का गुणा होता है जिनके यूनिट समान होती है। अगर दीवार की ऊंचाई फिट में है, लंबाई फिट में, तो मोटाई भी फिट में होनी चाहिए। तो मोटाई हमारी इंच में है तो इसको पहले फिट में कन्वर्ट करेंगे। तो 9 में 12 का अगर भाग दे देते हैं तो 0.75 फिट में कन्वर्ट हो जाता है। तो फिट में हमारी थिकनेस पता चल गई हम लोगों को दीवार की। तो अब हमें तीनों यूनिट लंबाई, ऊंचाई और थिकनेस जो उसकी मोटाई है हमें फिट में पता चल गई। तो अब तीन आयतन निकालने के लिए क्या होता है, तीनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं, लंबाई और ऊंचाई और मोटाई, इन तीनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो 75 क्यूबिक फीट एरिया दोस्तों बनकर आ गया आपका दीवार का, 75 क्यूबिक फीट, ध्यान रखिएगा। अब अगर इसमें कोई विंडो या खिड़की है तो उसे हम अभी माइनस करेंगे, पहले हम पूरे दीवार का आयतन निकाल लिया। अब ये तो पता चल गया दीवार का आयतन, अब इसमें ईंटें कितनी लगेगी तो उसका भी कैलकुलेशन मैंने किया है। तो पहले अब हम बात करेंगे, देखिएगा ब्रिक्स कैलकुलेशन। ब्रिक्स की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई पता होनी चाहिए। मतलब एक ईंट का वॉल्यूम अगर हम फाइंड आउट कर लें एक ईंट का, तो फिर हम नंबर ऑफ ब्रिक्स निकाल पाएंगे, नंबर ऑफ ब्रिक्स निकाल पाएंगे। तो अगर ईंट एक सपोज दैट ये है तो 9 इंच जो इसकी दोस्तों लंबाई है, ऊंचाई की बात करें 4.3 इंच अप्रॉक्स इसकी दोस्तों ऊंचाई होती है, और जो थिकनेस होती है ईंट की मोटाई वो 2.70 है। ये आप मेजर कर सकते हैं ईंट का। इसके बाद अगर साइज की बात करें तो अब दोस्तों यहाँ पर 9 इंच अगर इसका वॉल्यूम की बात फाइंड आउट करेंगे ईंट का तो तीनों का मल्टीप्लाई करना होगा, तो 9 इंच का, 4.3 और 2.7 का। अब ये तो एक सिंपल ईंट हो गई, लेकिन जब मकान बनता है दोस्तों तो ईंट पे क्या होता है, मसाला लगता है, जिसे मोटार बोलते हैं। तो अगर सपोज दैट इधर भी ईंट, एक ईंट पे तीन साइड दोस्तों मसाला लगता है मोटार, एक इधर साइड में, एक इस साइड में और एक नीचे, ठीक है ना। तो इसको देखिए, तो इसमें जो मोटार लगाया जाता है जो स्टैंडर्ड है दोस्तों 10 एम एम का लगाया जाता है या 0.393 इसका इंच का। इंच में अगर हम बात करें तो point three nine three inch का जो मसाला लगता है चारों तरफ। अब हम लोग दोस्तों, तो अब जो न्यू साइज आ जाएगा, देखिए जब इधर भी मसाला लग जाएगा इधर भी लग जाएगा तो ये इसकी क्या है, लंबाई बढ़ जाएगी, है ना, और इसकी ऊंचाई भी बढ़ जाएगी। तो वही हमने क्या किया, इनमें से ऐड कर दिया है, तीनों वैल्यूम में ऐड कर दिया है पॉइंट थ्री नाइन थ्री। तो नया जो वैल्यूम है ये आ जाएगा और इसको गुणा करने पर आपका एक सौ छत्तीस दशमलव तीन चार क्यूबिक आपका इंच यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी। आप देख सकते हैं क्यूबिक फिट में आपकी वैल्यू ये आ चुकी है। तो दोस्तों ये वैल्यू क्यूबिक इंच में आई है। अब इंच को हमें कन्वर्ट करना है, वॉल्यूम को कन्वर्ट करना है फिट में। तो एक दोस्तों थंब रूल होता है, इस वैल्यू में 1728 का हम भाग देते हैं तब हमें इसे क्यूबिक फिट में निकल पे आता है। तो एक सौ छत्तीस दशमलव तीन चार जो वैल्यू हमारी आई एक ईंट की क्यूबिक इंच में थी, हमें इसे फिट में कन्वर्ट करना है तो 1728 से भाग दे देंगे तो zero point zero seven eight cubic feet. एक ईंट का जो वॉल्यूम दोस्तों हम लोगों ने फाइंड आउट किया, एक ईंट का जो वॉल्यूम फाइंड आउट किया पॉइंट जीरो सेवन एट आ गया। अब हमें दीवार का वॉल्यूम पता चल गया और एक ईंट का वॉल्यूम पता चल गया। अब दोस्तों हम आसानी से दीवार के वॉल्यूम में अगर ईंट के वॉल्यूम को डिवाइड कर दें, भाग दे दें, तो आपको पता है उसका आयतन हमें पता चल जाएगा नंबर ऑफ ब्रिक्स, क्योंकि हमारा जो वॉल का वॉल्यूम आया 75 क्यूबिक फीट आया था, एक ईंट का वॉल्यूम आया point zero seven eight cubic feet आया। अब दीवार के वॉल्यूम में से ईंट के वॉल्यूम से भाग देना है, तो number of bricks in ten by ten walls, तो दीवार का वॉल्यूम था 75 और ईंट का था पॉइंट सेवन एट, भाग दिया तो नौ सौ इकसठ दशमलव पाँच तीन ये ब्रिक्स निकल आई। अगर दोस्तों 10 बाई 10 की आप वॉल बना रहे हैं और उसकी 9 इंच मोटाई है तो लगभग नौ सौ इकसठ, साढ़े नौ सौ ईंट के आसपास आपकी ब्रिक्स लगती हैं। लेकिन क्या होता है, ईंट कभी तोड़ना पड़ता है, तो कभी जब आप लाते हैं ना मार्केट से ईंट, तो उसमें कुछ ब्रिक्स टूटी हुई निकल आती है, तो लगभग आप 1000 ईंट लेकर चले मोटा माटी कि इतनी ईंट लगती है 10 बाई 10 की वॉल बनाने में 9 इंच की। अब ये मैंने लिख दिया। अब एक थंब रूल आपको मैं बता दूं, अगर 9 इंच की वॉल बना रहे हैं तो नौ सौ इकसठ मतलब हज़ार ईंट लगभग लग रही है। तो अगर आप 4 इंच की दीवार बनाएंगे तो लगभग 450 इसकी आधी ईंट आपको ज़रूरत पड़ती है। आप भी समझ रहे होंगे कि अगर ये दोगुनी मोटी होती है तो जाहिर सी बात इसकी थिकनेस कहीं ना कहीं कम हो जाती है, तो 450 ईंट। तो अगर 10 बाई 10 का आप ब्रिक बना रहे हैं, दीवार बना रहे हैं, तो 450 और 4 इंच का और 9 इंच का बना 961 लगने वाली है। अब बात करते हैं एक रूम में कितनी लगती हैं ईंटें। तो अगर देखिए एक रूम है आपका तो उसमें 4 दीवारें होंगी, एक दीवार में दोस्तों जो लग रही हैं 450, अगर हम 5 इंच की बात करें या हम अगर कैलकुलेशन सिंपल करें तो 9 इंची वाल की बात कर लेता हूँ मैं, एक में लगभग हज़ार लग रही थी, नौ सौ इकसठ में हज़ार लेकर चलता हूँ, तो चार वॉल आपकी हो जाएंगी ना 9 इंच की, तो लगभग चार हज़ार ईंट आपके 10 बाई 10 के कमरे में लगेंगी। लेकिन अभी इसमें आपने एक आप डोर लगाएंगे जो कि लगभग तीन बाई छः फीट का होता है, तो 18 फीट आपका ये एरिया माइनस करना पड़ेगा। और एक विंडो लगाएंगे जो कि चार बाई पाँच का होता है लगभग में, तो 20 फीट ये एरिया, तो टोटल 38 फीट एरिया कम होगा। ध्यान रखें टोटल अड़तीस फीट एरिया कम आपका लगेगा। तो लगभग 3500, अब अड़तीस पे लगभग 500 ईंट और लगेगी, तो लगभग 3500 ईंट आपकी एक वॉल में आ, लगने वाली है, मतलब टोटल एक बेडरूम में जो आपकी ईंट लगेगी। तो 10 बाई 10 के कमरे की मैं बात करूं जो मैंने बनाया था, इसमें एक वॉल का मैंने कैलकुलेशन किया तो लगभग हज़ार ईंट दोस्तों लगी आपकी। तो ऐसे चार वॉल बनाएंगे जब कमरा बनाएंगे तो जाहिर सी बात है लगभग 4000, लेकिन विंडो वगैरह को हटाकर तो 3500 ईंट आपको लगने वाली है एक बेडरूम बनाने में। ध्यान ये रखना दोस्तों, ईंटें कभी कभी ब्रेक हो जाती तो आपको लगभग जितनी भी ईंटें आप मंगा रहे हैं उससे 5 से 10% आपको ईंट ज़्यादा मंगवानी होगी मार्केट से, क्योंकि ईंट ब्रेक होती है, कुछ ख़राब होती है। तो ऐसे आप बहुत आसानी से कैलकुलेशन कर सकते हैं नंबर ऑफ ब्रिक्स का।